Friends, welcome to our channel Only Excellence. So आज हमारा NCERT का नाइन्थ, NCERT जो नाइन्थ का सिलेबस है उसमें हम सेवन्थ यूनिट का सेकंड पार्ट करेंगे, 7.2 यूनिट स्टार्ट करेंगे। काफ़ी छोटी सी यूनिट है ट्रायंगल, हम ऑलरेडी स्टार्ट कर चुके हैं बट काफ़ी गैप हो चुका है। Yes I know, more than 10 days का गैप हो गया है बिकॉज काफ़ी, uh, ये अभी जो हमारा माहौल था पूरा अगस्त का महीना जो रहता है वो पूरा सेलिब्रेशन से भरा होता है। पहले Rakshabandhan, then independence day, then अभी गणपति स्टार्ट हैं एंड हमारे कई व्रत भी इसी उसमें आते हैं, कई त्यौहार आते हैं, व्रत आते हैं, तो उन सब के बीच में, अ, चलते हम, अ, हमने स्टॉप करना पड़ गया था इसको, ठीक है, अ, हमारा इसको, बट आज से हम फिर से स्टार्ट कर रहे हैं। सो हम आज पढ़ेंगे अपना सेकंड यूनिट आगे का। इस, इसका मतलब ये नहीं है कि मैं आपको 7.1 में क्या पढ़ा था वो रिवाइज नहीं कराऊंगी। जिन्होंने अभी बच्चों को देखे हुए काफ़ी दिन हो गए होंगे उनको मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दूंगी, वो शेयर करूंगी, आप उसको डिस्क्रिप्शन से लिंक लेके सीधे देख सकते हैं। कॉन्ग्रुएंसी हम पढ़ रहे थे triangles की, ठीक है, जिन्होंने नहीं वो और साथ में हम रिवाइज भी कराएंगे, ठीक है, और, अ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक देंगे, उसमें आप देख भी सकते हो। So will start with the triangles. मैंने आपको बताया था कि कॉन्ग्रुएंसी यानी अनुरूपता क्या होती है। तो अगर मैं दो triangles बना दूं, अगर मैं दो triangles बना दूं, ठीक है, और मैं कहूं कि ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हैं यानी अनुरूप हैं, ठीक है, एक दूसरे के अनुरूप हैं, इसका मतलब ये, हालांकि फिगर में आपको नहीं लग रहा होगा अनुरूप, बट, uh, जस्ट कंसीडर it कि ये दोनों एक दूसरे के कॉन्ग्रुएंट हैं। तो दो फिगर्स, दो चीजें, दो चित्र तभी अनुरूप होते हैं जब वो उनके सारे करस्पॉन्डिंग जो होता है, जैसे अगर मैं इस साइड की बात करूं तो इधर से ये साइड, इस साइड की बात करूं तो ये और इधर ये, करस्पॉन्डिंग जो उनकी साइड्स हैं वो एक दूसरे के इक्वल हों, या करस्पॉन्डिंग जो एंगल्स हैं वो एक दूसरे के इक्वल हो। इसका मतलब ये नहीं कि ये एंगल इसके इक्वल नहीं हो सकता है, ये एंगल अगर इसके इक्वल है तो इसके राइट वाला एंगल इसके राइट वाले एंगल के इक्वल होना चाहिए। यानी अगर इसको फिर क्लॉकवाइज आप रोटेट करा रहे हैं तो इसको रोटेट करा के या इसके करस्पॉन्डिंग, यानी अगर ये है तो फिर ये एंगल इसके है तो ये एंगल इसके बराबर होना चाहिए, ये एंगल इसके बराबर होना चाहिए, मतलब करस्पॉन्डिंग पार्ट्स एक दूसरे के इक्वल होने चाहिए। फिर अगर ये इसके एंगल है तो ये जो दो भुजाओं से मिलके बन रहा है, एक ये एक ये, तो ये एंगल इन दोनों से मिलके बन रहा है तो ये दोनों इन दोनों के बराबर होनी चाहिए। सो, इस तरीके से इसका मतलब ये नहीं होता कि इसकी पोजीशन आप रोटेट नहीं कर सकते या इसको सीधा ही रखना है, ऐसे ही रखना है, नहीं कर सकते हैं आप, पोजीशन रोटेट कर सकते हैं। बस ये है कि हर एंगल किसी न किसी एंगल के बराबर होना चाहिए। किसी न किसी एंगल से मेरा मतलब है करस्पॉन्डिंग। जैसे जैसे अगर ये इसके बराबर है तो इसको बनाने वाली दो साइड्स भी इसके बराबर होनी चाहिए, इसको बनाने वाली दो साइड्स के बराबर होनी चाहिए। करस्पॉन्डिंग पार्ट्स एक दूसरे के इक्वल होने चाहिए, चाहे वो एंगल हो, चाहे साइड हो, या अगर दूसरी चीज़ों में जाते हैं दूसरे कुछ फिगर्स लेते हैं तो चाहे कोई और उसका क्राइटेरिया हो, ठीक है।
सो इसको कहते हैं कॉन्ग्रुएंसी। तब इन दोनों एंगल्स एक, दोनों triangles एक दूसरे के कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे, ठीक है, या अनुरूप हो जाएंगे, हिंदी में अनुरूपता कहते हैं इसको, ठीक है। सो अभी देखिए, अभी आगे हम पढ़े थे, हमने पहला जो अनुरूपता पढ़ा था वो एस ए एस पढ़ा था, side angle side, side angle side. इसका मतलब है कि अगर दो triangles आपको दिए हो, इसको कैसे हमने इस पे बेस्ड क्वेश्चन भी किया था, ठीक है। अगर ये दो triangles आपको दिए हैं, ठीक है, और आपसे बोला जाए ये ए बी सी दे दिया, ये पी क्यू आर दे दिया, ठीक है। अब अगर आपसे कहा जाए कि A B is equal to P Q, A B is equal to P Q, ठीक है, B C is equal to Q R, ठीक है, साइड साइड, ठीक है, साइड साइड, आपको आपका क्या है, Side Angle side, तो इन दोनों साइड के बीच के जो एंगल हैं ये दोनों इक्वल हैं, यानी A B is equal to P Q, A B is equal to P Q, angle B is equal to angle Q और B C is equal to Q R, B C is equal to Q R. तो अगर दे दिया जाए कि दो साइड्स, किसी दो triangles की दो साइड्स और उन दोनों से बनने वाला जो बीच का एंगल है वो दूसरे ट्रायंगल की दो साइड्स और दोनों के बीच में जो एंगल बन रहा है उसके बराबर है, यानी side angle side angle side का कंसेप्ट अगर बन रहा है आपका, तो ये दोनों triangles आप बता दोगे कि कॉन्ग्रुएंट हैं। अब ये दोनों triangles कॉन्ग्रुएंट है केवल कहना नहीं है आपको, आप इसके बेस पे कोई भी क्वेश्चन भी कर सकते हो। इसका मतलब कि अगला जो एंगल होगा वो भी इक्वल हो जाएगा, ये एंगल होगा ये भी इक्वल हो जाएगा, ये साइड इसके इक्वल हो जाएगी, क्योंकि conguent triangles के अगर दो triangles कॉन्ग्रुएंट है, तीन triangles कॉन्ग्रुएंट है, तो उनके सारे करस्पॉन्डिंग पार्ट्स फिर इक्वल हो जाएंगे, ठीक है। आपको केवल दिया ही नहीं दोनों का रहेगा, केवल ये दो नियर है, ये दो और इसके बीच का दोनों का एंगल बराबर है। लेकिन ये जैसे ही आपको दे दिया कि भाई दो साइड्स और उनके बीच का एंगल, दो साइड्स उनके बीच का एंगल बराबर है, इसका मतलब ये दोनों triangles आपस में कॉन्ग्रुएंट हैं। जैसे ये दोनों कॉन्ग्रुएंट हुए तो रूल ऑफ कॉन्ग्रुएंसी कहती है कि इनके सारे करस्पॉन्डिंग पार्ट्स बराबर होंगे, यानी आपका ऑटोमेटिकली सी जो है आर के बराबर हो जाएगा, सॉरी ए जो है पी के बराबर हो जाएगा, ए सी जो है पी के पी आर के बराबर हो जाएगा, ठीक है। सो इस तरीके से आप रूल ऑफ कॉन्ग्रुएंसी का यूज करेंगे क्वेश्चंस को सॉल्व करने में, ठीक है। सो अब आज जो हम अगला देखेंगे रूल ऑफ कॉन्ग्रुएंसी, जो हम अगला देखेंगे रूल, वो है हमारा Angle Side Angle. देखिए जो मैं लिख रही हूँ, जैसे एस ए एस लिखा या ए एस ए है, सबका बहुत यूज है, बहुत मीनिंग है। ऐसा नहीं है कि एस ए एस को आप एस एस ए लिख सकते हो, ठीक है। अगर ये एस ए एस है तो ये ऐसा ही रहेगा, साइड साइड और दोनों के बीच का एंगल, ठीक है, इसको एस एस ए लिखते ही इसकी मीनिंग गलत हो जाएगी, मतलब साइड साइड और नेक्स्ट एंगल, ऐसा नहीं है, साइड साइड और उनके बीच का एंगल, तो एंगल बीच में ही रहेगा तभी मीनिंग है आपका, ठीक है। तो अगर मैं बोल रही हूँ कि ए एस ए, ठीक है, नेक्स्ट है जो आपके बुक में जो नेक्स्ट दिया है that is given A S A congruency, यानी Angle Side Angle कॉन्ग्रुएंसी। अब इसको कैसे दिखाएंगे, चलिए दो ट्रायंगल बना दें सबसे पहले तो, क्योंकि triangles का चैप्टर है तो दो triangles बना दें। ध्यान से देखिएगा, Angle Angle तो दो एंगल इक्वल कर दो, फिर साइड तो साइड अभी रहने दीजिए, वैसे तो इस एंगल के बाद की साइड तो ये भी आ सकती है, ये भी आ सकती है। फिर अगला क्या है एंगल, तो उसके बाद वाला एंगल चाहे इस साइड का लीजिए चाहे इस साइड का लीजिए, कोई भी दो एंगल्स आपने इसके दो करस्पॉन्डिंग एंगल्स को इक्वल कर दिया। अब क्या कह रहा है कि साइड जो है इन दोनों के एंगल के बीच की है, यानी ये, ये साइड दोनों एंगल्स में कॉमन है ना, इन दोनों एंगल्स के बीच की साइड कौन सी है, ये, इन दोनों एंगल्स के बीच की साइड ये। तो इसका मतलब है अगर दो triangles ऐसे हैं जिनमें दो एंगल्स एक दूसरे के इक्वल हों और इन दो एंगल्स के बीच की साइड इसके ट्रायंगल के दो एंगल्स और उसके बीच की साइड के इक्वल हो, तो इसका मतलब Angle Side Angle कॉन्ग्रुएंसी के बेस पे आप बोल सकते हो कि दोनों ट्रायंगल आपस में कॉन्ग्रुएंट होते हैं। तो पहला हमने पढ़ा है एस ए एस, अगला है हमारा A S A, angle side angle. चलिए अब आपकी बुक को उठा लेते हैं, ठीक है, देख लेते हैं इसमें Angle Side Angle कॉन्ग्रुएंसी आपको ये किया वो है, ठीक है। तो अब ये आपको प्रूफ करनी है, आप कैसे प्रूफ करोगे कि Angle Side Angle कॉन्ग्रुएंसी आपकी यहाँ पे लगेगी, तो कैसे करते हैं, चलिए आपके इसका बुक का ही ले लेते हैं एग्जाम्पल, बुक जैसा ही देख लेते हैं, ठीक है। तो आप क्या करिए, इसको आपके बुक में क्या नाम दिया है, ए बी सी और डी ई एफ दिया है, ए बी सी और डी ई एफ दिया है। आप क्या दिया है, इस एंगल को इक्वल नहीं कहा है, इसको और इसको इक्वल कहा है, ठीक है, कोई बात नहीं, ये साइड इस साइड के इक्वल कह दिया, Angle Angle उसके बीच की साइड, Angle Angle इसके बीच की साइड। अब आपको क्या करना है कि A B is equal to D E दिया है, सॉरी नहीं, ये अज्यूम किया है, A B is equal to D E assume किया है, आपको दिया क्या है, B C is equal to E F दिया है, ठीक है। तो आप देखिए, अगर आपने तो इसके देखिए, अगर आपको ये कॉन्ग्रुएंसी प्रूव करनी है तो डायरेक्ट आप नहीं प्रूव कर सकते, आपको ये प्रूव करना है कि हम अगर ये कहें कि कॉन्ग्रुएंट नहीं है, दैट इज रॉन्ग। जब आप ये प्रूव कर देंगे कि कॉन्ग्रुएंट नहीं है वाली हमारी एनालिसिस जो थीसिस है वो गलत है, इसका मतलब ऑटोमेटिकली ये प्रूव हो गया कि ये कॉन्ग्रुएंट है, ठीक है। तो चलिए पहले हम इसको ये देखते हैं कि कॉन्ग्रुएंट है वाली थीसिस लेके चलते हैं, या तो ये कॉन्ग्रुएंट होंगे या कॉन्ग्रुएंट नहीं होंगे, दो ही केस होंगे। तो अगर कॉन्ग्रुएंट हुए तो क्या होगा, तो आपकी ये साइड इसके इक्वल ले लीजिए आप, ठीक है। तो अब देखिए, अगर मैंने मान लिया इफ, अगर कंसीडर कीजिए if A B is equal to D E, A B is equal to D E, ये मैंने अज्यूम कर लिया है, मान लिया है मैंने कि ए बी और डी ई इक्वल हैं। क्यों? क्योंकि जो मेरा पहला अजम्पशन है वो मैंने इन दोनों को इक्वल मान लिया है। एनी how अगर ये कॉन्ग्रुएंट होंगे तो ए बी जो है डी ई के बराबर आ जाएगी, अगर कॉन्ग्रुएंट नहीं होंगे तो हमारा ये अजम्पशन गलत हो जाएगा, ठीक है। तो अभी तो हमें कॉन्ग्रुएंट है प्रूव करना है, ठीक है। तो मैं इसको इसके इक्वल मान लेती हूँ कि भाई कॉन्ग्रुएंट है तो ये दोनों साइड्स इक्वल हो गई। तो अब जब ये दोनों साइड्स को मैंने इक्वल एज्यूम कर लिया है तो ये साइड इसके इक्वल हो गई, ये एंगल इसके इक्वल आपको दिया हुआ है और ये साइड इसके एंगल इसके इक्वल हो गई। तो अब आप इस एंगल को भी भूल जाइए, आपने क्या किया है, ए बी डी के इक्वल, बी सी ई एफ के इक्वल और दोनों साइड से मिलने वाला एंगल, दोनों साइड्स के बीच में बनने वाला एंगल, इसके एंगल आपको दिया ही है, तो आपने कर दिया इसको क्या proof, S A S rule of congruency. S A S rule of congruency क्या कहती है कि जब ये साइड ये साइड के इक्वल है, ये साइड इस साइड के इक्वल है और दोनों आपस में जो एंगल बना रही हैं वो भी इक्वल है, तो ऐसे ऐसे ये दोनों triangles आपके क्या हो गए, कॉन्ग्रुएंट हो गए। दोनों ट्रायंगल क्या हो गए, कॉन्ग्रुएंट हो गए हैं आपके, ठीक है। अब अगला है कि अगर ये इक्वल नहीं है, ठीक है, आप मान लीजिए इक्वल नहीं है, तो एक काम करिए, अब इक्वल नहीं है के लिए आपको क्या करना है, आपको ये प्रूव करना है कि ये दोनों इक्वल नहीं है, ठीक है। तो चलिए आप थोड़ा सा सोचिए, अगर ये दोनों इक्वल नहीं है, अगर ए बी और डी ई इक्वल नहीं है तो क्या होगा, तो यहाँ कोई एक पॉइंट ऐसा होगा, या तो ये बड़ा होगा, या तो ए बी डी ई से बड़ा होगा, या ए बी डी ई से छोटा होगा।
तो कोई एक ऐसा पॉइंट अगर बड़ा हुआ, अगर ए बी डी से बड़ा है तो कोई एक पॉइंट तो ऐसा होगा जो इसके इक्वल हो जाएगा डी के। यहाँ पे कोई एक पॉइंट पी तो ऐसा होगा कि बी पी बी बराबर डी होगा। अगर मैं लूं कि if A B is not equal to D E, ठीक है, तो दो केस बनते हैं। तो पहला केस क्या है, पहला केस हो जाएगा A B is greater than D, तो ए बी जब डी से बड़ा होगा तो ए बी के ए बी के अंदर ही कोई पॉइंट ऐसा होगा जो डी के बराबर होगा, तभी तो वो उसके आगे निकल के उसको बड़ा बना रहा है, ठीक है। तो मान लो हमने पी ऐसा पॉइंट ले लिया जो डी के इक्वल है, ठीक है, तो जब डी के इक्वल हो गया तो इसको मैंने मिला दिया इससे, ठीक है। अब देखिए, अब आपका ये जो पी पॉइंट है तो पीबी आपका, पीबी आपने डी के इक्वल लिया है, ध्यान से सुनिएगा, पीबी आपने डी के इक्वल लिया है, बी बी सी आपको ए बी सी, ये सी है ना, यस, बी सी आपको दिया है ई एफ के इक्वल, पीबी लिया है आपने डी के इक्वल, बी सी आपको दिया है ई एफ के इक्वल और एंगल बी दिया है एंगल ई के इक्वल। तो इसका मतलब क्या हो गया कि angle P B C, P B C, क्योंकि पी बी आपका इक्वल आ रहा है ना डी के, किसके कॉन्ग्रुएंट है, एंगल डी ई एफ के, ट्रायंगल डी ई एफ के। तो अब अगर पी बी सी और डी ई एफ कॉन्ग्रुएंट हैं तो इसका मतलब कि ये जो एंगल है आपका, ये छोटा वाला, ये इसको भूल जाइए, ठीक है, ये इस, इस पीसी से जो आपको एंगल मिल रहा है एंगल बी सी पी, ये हो जाएगा इक्वल एंगल बी सी पी हो जाएगा आपके इक्वल ई एफ डी के, एंगल एफ के, सीधा लिख देती हूँ क्योंकि यहाँ पे तो कोई लाइन है नहीं तो सीधा एफ लिख दिया, ठीक है। लेकिन एंगल एफ तो आपको एंगल सी के बराबर दिया है ना, तो क्या ऐसा पॉसिबिलिटी है, कभी ऐसा हो सकता है कि ये जो एंगल है छोटा ये इसके बराबर हो और ये बड़ा भी इसके बराबर हो? ऐसी पॉसिबिलिटी तो तभी हो सकती है जब ये जो पॉइंट पी है वो ए पे रहे, ठीक है। अदरवाइज ये एंगल इसके बराबर अगर हो जाए तो ये एंगल तो इससे बड़ा होना चाहिए ना, लेकिन आपको तो वो इक्वल दिया है। इक्वल दिया है का मतलब कि अगर ये एंगल और ये एंगल इक्वल है, इसका मतलब ये जो आपकी लाइन है पी पीसी वाली, ये खिसकते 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 किधर आ गई, ए पे आ गई, यानी पी आपका पॉइंट ए पे आ गया। यानी ऐसा कंडीशन हो ही नहीं सकता है कि P B C P ई एफ डी के बराबर हो अगर if P is other than A. ये कब पॉसिबिलिटी होगी? जब पी ए पे ही हो। तो अगर पी ए पे ही है इसका मतलब है कि आपका पी ए बी, क्योंकि आपने पी बी को डी के इक्वल माना था, अब पी आपको ए के ऊपर मिल गया, यानी पी की जगह आप ए पॉइंट रख सकते हैं। तो हमने लिया था कि P B is equal to D E, लेकिन यहाँ से आपको क्या मिला कि पी तो ए पे ही है, तो जब पी ए पे है तो आप ए लिख दीजिए पी की जगह, तो A B is equal to D E मिल गया आपको, A B is equal to D E मिल गया। तो आपने जो पहला सोचा था, जो फर्स्ट केस हमने लिया था कि let A B is equal to D E, आपने कॉन्ग्रुएंसी प्रूफ कर दी थी ना, तो वो वाला केस आपका सही हो गया ना, तो सही हो गया आपका A B is equal to D E, मतलब जो हमने सोचा था what we have assumed was correct, यानी दोनों triangles आपस में कॉन्ग्रुएंट हैं, ये प्रूफ हो गया। इसका मतलब अगर दो एंगल्स, अगर एक एंगल दूसरे ट्राइंगल के किसी एंगल के बराबर हो, दूसरा एंगल दूसरे ट्राइंगल के दूसरे एंगल के बराबर हो, और दोनों एंगल के बीच की जो साइड है वो दूसरे ट्राइंगल के दोनों एंगल के बीच की साइड के बराबर हो, तो दोनों triangles आपस में A S A rule of congruency follow करते हुए, रूल ऑफ कॉन्ग्रुएंसी फॉलो करते हुए, Rule of Congruence भी कह सकते हैं आप, कॉन्ग्रुएंस फॉलो करते हुए आपस में कॉन्ग्रुएंट होते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका A S A rule of congruence, ठीक है। चलिए अभी देखते हैं इससे रिलेटेड क्वेश्चन है क्या आपके पास। अब एक बार आप A B is greater than D E भी मान के चल सकते हैं, सेम वही तरीका होगा आपका, तब वो बाहर आ जाएगा, ठीक है। ए बी अगर मैं अभी तो ए बी को हमने बड़ा माना है डी ई के, ए बी को एक बार छोटा मान लीजिए, कैसे, क्योंकि आपके बुक में दिया है इसलिए मैं आपको बता रही हूँ। अभी नेक्स्ट केस क्या है आपका, अगर मैं अभी हमने क्या माना है कि अभी मैंने P को ए बी के अंदर माना है, अब अगर P यहाँ पे आ जाए, अगर मान लो ए बी डी के से छोटा हो, तो ए बी को बढ़ाते हुए एक पॉइंट ऐसा मिलेगा जो डी के बराबर हो जाएगा, तब आप इसको इससे जोड़ देंगे तो क्या कहला जाएगा कि ये एंगल उस एंगल के बराबर होगा, एंगल एफ के। लेकिन ये पॉसिबिलिटी तभी होगी जब P आपका इसके बराबर हो, क्योंकि ऑलरेडी दिया है कि ये एंगल बराबर है, इसका मतलब ये दोनों एंगल बराबर हैं, तो ये दोनों एंगल कब बराबर होंगे, जब ये पॉइंट इसके ऊपर लाई करे, ठीक है। तो इस तरीके से आप कर लोगे, आपको समझ में आ गया है कैसे करना है, ठीक है। चलिए तो ये हो गया आपका A S A rule of congruency, ठीक है। अगला क्या है आपका, अगला है आपका A S congruence rules same तरीके से आप कर सकते हो। ए ए एस का मतलब क्या होता है? Angle angle side. इसका मतलब क्या हो गया? Angle angle side का मतलब क्या हो गया? देखिए पहला हमने पढ़ा side angle side, अगला पढ़ा Angle Side Angle, अब अगला है angle angle side rule of congruency. ठीक है, कोण कोण भुजा, हिंदी में एंगल को कोण कहते हैं, साइड को भुजा कहते हैं। तो अभी हमने पढ़ा side angle side, angle side angle, अब हम पढ़ेंगे Angle Angle side. ठीक है, भुजा कोण भुजा, कोण भुजा कोण, और अब कोण कोण भुजा। देखिए मैंने आपको बताया इनका जो क्रम होता है ना, sequence, that is very important. ठीक है, आप ट्रायंगल बनाइए, अभी तक जो हमने पढ़ा है उससे देखिए कैसे डिफर करेगा ये। अब जो हम पढ़ने जा रहे हैं, Angle Angle, ये इसके बराबर हुआ, ये इसके बराबर हुआ। अब साइड बाद की दे रहा है, यानी ये तो कोई भी पेयर ऑफ साइड हो सकता है, ये इसके बराबर हो सकता है या फिर ये भी इसके बराबर हो सकता है। अब इसमें ये नहीं कह रहा है कि ये साइड इन दोनों एंगल्स के बीच की है, तो इसका मतलब अगर कोई भी दो पेयर आपके दूसरे ट्रायंगल के दो पेयर ऑफ एंगल्स के बराबर हो और कोई भी एक साइड बराबर हो जाए, करस्पॉन्डिंग साइड, चाहे बीच की हो चाहे ये दोनों हो, कोई भी एक साइड आपकी बराबर हो जाए, इसका मतलब होता है कि वो ट्रायंगल आपस में कॉन्ग्रुएंट होते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से इस पे आपका शायद कोई क्वेश्चन दिया नहीं है, हमने ये क्वेश्चन जो है वो तो किया हुआ था पहले से ही। ठीक है, तो अभी चलिए, अभी आप इस पे बेस्ड क्वेश्चंस करिएगा सारे, ठीक है, क्योंकि आपके एग्जाम्पल में जो दिया था वो हमने लास्ट बार किया था, तो आप इस पे बेस्ड सारे क्वेश्चन करिए। कहीं भी आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो do comment us, हम इसको जल्दी फिनिश करेंगे। उसके बाद हम आपका नेक्स्ट यूनिट पे चलेंगे और आगे बहुत ही अच्छा आपका, बहुत ही अच्छे अच्छे यूनिट्स आने वाले हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग, आपको भी सॉल्व करने में मजा आएगा। साथ ही आप लोग जो मैं, अ, इसका सी सैट या जो हमारे कंपटीशन के हिसाब से वीडियोस डालती हूँ, आप सब लोग उसको देखिए एंड, अ, सब लोग इसको भी देखिए, बिकॉज आपको जिनको डिटेल, अ, नहीं पता है उनको डिटेल पता चल जाएगा, और जिनको शॉर्टकट्स नहीं पता है उनको कई चीज़ों के जो आप पिछला पढ़ चुके हो नाइन्थ तक, जो आप सिक्स सेवन्थ एट्थ में पढ़ चुके हो, चाहे वो परसेंटेज हो, चाहे प्रॉफिट लॉस हो या कुछ भी, उसके वीडियोस हमारे ऑलरेडी अपडेटेड हैं, तो आप वो सब भी देख सकते हो। स्क्वायर कैसे निकालते हैं, कैसे आप वर्गमूल निकाल सकते हो, स्क्वायर यानी, अ, च-, अ, स्क्वायर कैसे निकालते हैं, या कैसे स्क्वायर रूट यानी वर्गमूल निकाल सकते हो आप मिनटों में, चुटकियों में, वो सब वीडियोज़ आप देख सकते हैं। एंड आप देखिए आपका नॉलेज बढ़ेगा ही, ठीक है, कभी कम नहीं होना है। साथ ही ये हम अपना सीरीज फिर से स्टार्ट कर रहे हैं और स्टार्ट रखेंगे।
And, uh, do share with your friends, do comment us, and don't forget to hit the bell icon. And thanks for watching. Thank you so much.
कर लूँ।